इस वीडियो में पार्ट वन शुरू हो जाएगा। पार्ट वन में चार चैप्टर्स हैं, लेकिन इस वीडियो में हम दो चैप्टर्स डिस्कस करेंगे। Part one, where most investors stumble, मतलब कहाँ पे ज़्यादातर इन्वेस्टर ठोकर खाते हैं। Chapter one, speculators and unsuccessful investors. तो मार्क ट्वेन ने बोला था कि दो टाइम होते हैं इंसान की ज़िंदगी में जब उसे स्पेकुलेट नहीं करना चाहिए। एक तो उसे तब स्पेकुलेट नहीं करना चाहिए जब वो अफोर्ड नहीं कर सकता, और दूसरा जब वो अफोर्ड कर सकता है तब। तो अगर आप स्पेकुलेट करना अफोर्ड कर भी सकते हैं तब भी नहीं स्पेकुलेट करना चाहिए, क्योंकि आपने जो बड़ी मेहनत करके जो वेल्थ बनाई है उसको आप खो दोगे। तो ऑथर बोलते हैं कि सबसे पहले इन्वेस्टमेंट और स्पेकुलेशन के बीच का डिफरेंस पता होना चाहिए। तो इन्वेस्टमेंट एक ओनरशिप इंटरेस्ट होता है अंडरलाइंग बिजनेस में, और इन्वेस्टमेंट में आप तीन तरह से प्रॉफिट कर सकते हैं। पहला कि business free cash flow generate करेगा जो कि शेयर प्राइस में रिफ्लेक्ट होंगे या फिर डिविडेंड में रिफ्लेक्ट होंगे। दूसरा, आप तब प्रॉफिट कर सकते हैं जब जो अंडरलाइंग बिजनेस है उसकी वैल्यू सेम है, लेकिन जो इन्वेस्टर हैं अब वो ज़्यादा पैसे पे करने को तैयार हैं, मतलब सेम अर्निंग्स के लिए ज़्यादा प्राइस पे करने के लिए तैयार हैं, मतलब पीई मल्टीपल बढ़ गया है। और तीसरा, आप तब प्रॉफिट कर सकते हैं जब शेयर प्राइस और अंडरलाइंग वैल्यू के बीच का डिफरेंस कम हो जाए। जबकि स्पेकुलेटर्स ये प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि आने वाले फ्यूचर में स्टॉक प्राइस ऊपर जाने वाले हैं या नीचे जाने वाले हैं, जबकि सच्चाई ये है कि कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि मार्केट ऊपर जाने वाली है या नीचे जाने वाली है फ्यूचर में। तो अगर आप मार्केट का डायरेक्शन प्रिडिक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। तो ऑथर बोलते हैं कि जो स्पेकुलेटर्स होते हैं वो ग्रेटर फुल गेम खेलते हैं। तो स्पेकुलेटर क्या करते हैं, ओवर वैल्यूड शेयर खरीद लेते हैं और फिर ये देखते हैं कि क्या मुझसे बड़ा मूर्ख भी है कोई जो इससे ज़्यादा प्राइस में ख़रीदने को तैयार हो। अगर कोई और बंदा तैयार है आपसे ज़्यादा पैसे दे के ख़रीदने में तो अच्छी बात है, आपको अपने से ज़्यादा बड़ा मूर्ख मिल गया। लेकिन अगर आपको कोई बायर ना मिले आपके स्टॉक ख़रीदने के बाद जो कि आपसे ज़्यादा प्राइस में ख़रीदने को तैयार हो, तो मुबारक हो, सबसे बड़े मूर्ख आप ही हैं। फिर ऑथर बोलते हैं एक सबसे इम्पोर्टेंट डिफरेंस स्पेकुलेशन और इन्वेस्टमेंट में होता है कि जो इन्वेस्टमेंट्स होती हैं वो कैश फ्लो जनरेट करती हैं, लेकिन स्पेकुलेशंस होती हैं वो कैश फ्लो जनरेट नहीं करती। तो जो स्पेकुलेशंस पे रिटर्न होती है वो सिर्फ रीसेल मार्केट पे डिपेंड करती है। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, जैसे पेंटिंग्स होती हैं, कोई पुराने ज़माने की चीज़ें होती हैं या फिर पुराने सिक्के होते हैं, पुराने नोट होते हैं, बेसबॉल कार्ड होते हैं, तो ये सब स्पेकुलेशन होती हैं, क्योंकि ये खुद पड़े पड़े तो कोई कैश फ्लो जनरेट नहीं करेंगे। ये कैश फ्लो सिर्फ तब जनरेट करेंगे जब आप इन्हें बेचोगे। रीसेल मार्केट में कैश फ्लो जनरेट करते हैं, पड़े पड़े कोई कैश फ्लो जनरेट नहीं होता इनमें। और फिर इन सब चीज़ों की वैल्यू फ्लक्चुएट करती है सप्लाई और डिमांड के साथ। डिमांड ज़्यादा है तो वैल्यू ज़्यादा, डिमांड कम है तो वैल्यू कम। जबकि इन्वेस्टमेंट एक सीरियस बिजनेस है, वो स्पेकुलेशन की तरह कोई मजाक नहीं है। तो अगर आप फाइनेंशियल मार्केट्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो स्पेकुलेटर की तरह ना पार्टिसिपेट करें, इन्वेस्टर की तरह पार्टिसिपेट करें। तो इसलिए आपको डिफरेंस पता होना ज़रूरी है दोनों के बीच का। फिर ऑथर बात करते हैं सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल इन्वेस्टर्स के बारे में। तो जो सक्सेसफुल इन्वेस्टर्स होते हैं उनमें कोई इमोशंस नहीं होते, वो दूसरों के इमोशंस का फ़ायदा उठाते हैं, दूसरों के लालच और डर का फ़ायदा उठाते हैं। तो ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, मान लो उन्होंने एक कंपनी के शेयर्स खरीद लिए और फिर उनके खरीदने कुछ टाइम बाद ही अगर शेयर प्राइस बढ़ गए तो वो और पैसे डाल के और शेयर खरीद लेते हैं उसी कंपनी के, और इस बार वो और ज़्यादा पैसे दे के खरीद रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं है। और फिर ऐसे ही जब वो शेयर खरीदते हैं उसके बाद अगर उनके प्राइस गिर जाते हैं तो वो उन शेयर्स को बेचने की सोचते हैं, उन्हें टेंशन हो जाती है कि कहीं और लॉस ना हो जाए। कंपनी के फंडामेंटल्स चाहे सेम हो आज भी, लेकिन शेयर प्राइस गिर गए हैं तो उन्हें टेंशन हो जाएगी और वो बेचना शुरू कर देंगे, जो कि फिर से गलत है। तो आप खाली प्राइस देख के अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजंस ना लें, प्राइस को वैल्यू से कंपेयर करें। जैसे कि ये मत सोचें कि स्टॉक ने 52 वीक लो हिट कर दिया तो वो बढ़िया है, हाई के साथ कंपेयर करने लग जाते हैं लोग लो को, और फिर सोचते हैं अच्छा खासा MARGIN OF SAFETY है। वो MARGIN OF SAFETY नहीं भाई, क्योंकि वो अंडरलाइंग वैल्यू थोड़ी है हाई प्राइस। मार्केट के ऊपर नीचे जाने के सिर्फ दो रीज़न होते हैं। पहला रीज़न ये होता है कि बिजनेस की रियलिटी रिफ्लेक्ट करती है मार्केट, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि इन्वेस्टर हैं जो, उनकी क्या परसेप्शन है रियलिटी को लेके, वो रिफ्लेक्ट करती है मार्केट। और दूसरा ये हो सकता है कि जो शॉर्ट टर्म वेरिएशन होती है ना डिमांड और सप्लाई में, वो रिफ्लेक्ट कर रही है मार्केट। और जो अनसक्सेसफुल इन्वेस्टर्स होते हैं वो इमोशनल होते हैं, कभी तो वो लालची हो जाते हैं, कभी फिर वो डर जाते हैं। वो लोग स्टॉक मार्केट के बारे में ये सोचते हैं कि ये जल्दी पैसे कमाने का बहुत अच्छा तरीका है बिना कुछ करे, जबकि ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो सारे वॉरेन बफे बन गए होते, सारे बेंजामिन ग्राहम बन गए होते, सारे सेथ क्लारमैन बन गए होते। सबको जल्दी प्रॉफिट चाहिए और आसानी से चाहिए। तो जो ये लोग होते हैं ना, जो बिना मेहनत करे प्रॉफिट कमाने की सोचते हैं स्टॉक मार्केट में, ये लालची होते हैं, ये ओवरपे करने के लिए भी तैयार होते हैं स्टॉक्स के लिए। और ये लोग कमाते भी हैं पैसे जब तक मार्केट पीक तक नहीं पहुंचती, लेकिन फिर उसके बाद जब मार्केट गिरती है बुरी तरह तब पैनिक कर जाते हैं, तब इनका लालच डर में बदल जाता है और फिर लॉसेज होते हैं बहुत बुरे, क्योंकि जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाती रहती है ये अपनी पोजीशंस इंक्रीज करते रहते हैं। और ऑथर बोलते हैं कि कोई होली ग्रेल नहीं हुआ करती, कोई ऐसा फॉर्मूला नहीं है इन्वेस्टमेंट में जो कि सक्सेसफुल हो हमेशा। जैसे बोलते हैं कि लो पी ई रेशो वाली खरीद लो, low P B ratio, sales profit growth rate इतना हो रहा हो तो खरीद लो, डिविडेंड यील्ड इतनी है तो खरीद लो, इंटरेस्ट रेट इतने हैं तो खरीद लो। तो ये सब कोई काम नहीं करता लॉन्ग टर्म में। और अगर आप सोचते हैं कि स्टॉक मार्केट क्रैश हो गया है, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है ख़रीदने के लिए, तो वो भी गलत है, क्योंकि हो सकता है कि मार्केट करेक्ट हुई हो, अभी अंडरलाइंग वैल्यू तक ही पहुंची हो, या फिर अंडरलाइंग वैल्यू से भी ऊपर ही है, तो MARGIN OF SAFETY भी तो लेना है ना आपको। तो स्टॉक मार्केट क्रैश की कॉज पता होना बहुत ज़रूरी है कि किस रीज़न से हुई है, मतलब क्रैक्ट हुई है या बहुत ही ज़्यादा नीचे गिर गई है, कि इंट्रिंसिक वैल्यू से भी नीचे गिर गई है, तब तो फ़ायदा खरीदने का। नहीं जस्ट because मार्केट क्रैश हो गया तो ख़रीद लो, ये भी गलत फिलोसफी है। और ऑथर बोलते हैं कि कोई भी सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट फॉर्मूला होता है ना, तो वो ज़्यादा देर तक नहीं चलता, क्योंकि सारे फिर उसका इस्तेमाल करने लग जाते हैं और फिर उसकी वैल्यू ख़त्म हो जाती है। और फिर लास्ट में ऑथर बॉन्ड्स की भी बात करते हैं। ऑथर बोलते हैं कि जो रेगुलर पेमेंट्स मिलती हैं आपको सेमी एनुअली या फिर एनुअली बॉन्ड्स पे, तो ऑथर बोलते हैं कि वो आपकी रिटर्न ऑन कैपिटल नहीं है, क्योंकि उसमें इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होता है, प्रिंसिपल कंपोनेंट भी होता है। तो जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है वो आपकी रिटर्न ऑन कैपिटल है, लेकिन जो प्रिंसिपल कंपोनेंट है वो आपकी रिटर्न ऑफ कैपिटल है। तो अगर आप उस सेमी एनुअल पेमेंट या एनुअल पेमेंट को रिटर्न ऑन कैपिटल समझ के उड़ा रहे हैं, तो इसका मतलब है आप अपना प्रिंसिपल भी खा रहे हैं, आपका प्रिंसिपल अब उतना भी नहीं बचेगा। मतलब आपने जितना इन्वेस्ट किया था आप उसमें से भी हिस्सा खा ही जा रहे हैं हर बार। इस चैप्टर में इतना ही। Chapter two, the nature of Wall Street works against investors. तो दिक्कत यह है कि जो वॉल स्ट्रीट के लिए अच्छा है वो ज़रूरी नहीं है कि इन्वेस्टर्स के लिए भी अच्छा है, और जो इन्वेस्टर्स के लिए अच्छा है वो ज़रूरी नहीं है कि वॉल स्ट्रीट के लिए भी अच्छा है। तो ऑथर बोलते हैं कि जो वॉल स्ट्रीट पे कंपनीज हैं उनके क्या कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हैं, ये समझना ही बहुत ज़रूरी है, ताकि वो लोग आपका बेवकूफ़ ना बना दें। तो जो आईपीओज होते हैं तो उनमें ब्रोकरेज फीस, अंडरराइटिंग फीस जो लेते हैं ये ब्रोकरेज फर्म्स, तो ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्रिएट करती हैं, क्योंकि इनका काम है बेचना इन्वेस्टर्स को, चीज़ बढ़िया हो ना हो, क्योंकि इनको अंडरराइटिंग फ़ीस मिल रही है, अपनी ब्रोकरेज फ़ीस मिल रही है, तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेडिंग चाहेंगे और स्टॉक चेक कैसी हो आईपीओ की, ये निकालना चाहेंगे उसे। तो आपको ये पता होना बहुत ज़रूरी है कि जो ब्रोकर्स हैं और म्यूचुअल फंड मैनेजर्स हैं इनका फ़ायदा किस चीज़ में है, ताकि आप फिर हिसाब लगा सको कि आपका बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे हो। तो जो ब्रोकर होते हैं वो आईपीओ से ज़्यादा पैसे कमाते हैं अगर कंपेयर करें हम सेकेंडरी मार्केट ऑफरिंग के साथ। और जो लोग क्लोज्ड एंड म्यूचुअल फंड खरीदते हैं ना आईपीओ में, वो खरीदते सारी 10-15% लॉस हो जाता है उनको उन, उनके इन्वेस्टमेंट में, क्योंकि उसमें अंडरराइटिंग फीस होती है और फिर सेल्समैन को पैसे देने पड़ते हैं। बल्कि जो ओपन एंड म्यूचुअल फंड होते हैं ना, नो लोड वाले, वो इनसे ज़्यादा बेहतर होते हैं, क्योंकि उसमें कोई अंडरराइटिंग फीस नहीं है, कोई सेल्स चार्ज नहीं होता। और म्यूचुअल फंड्स अगर नेट एसेट वैल्यू से प्रीमियम पे बिक रहे हैं स्पेकुलेशन की वजह से, तो कभी मत खरीदें। म्यूचुअल फंड्स सिर्फ तब खरीदें जब वो नेट एसेट वैल्यू से डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहे हो। जितने भी लोगों ने म्यूचुअल फंड्स आईपीओ में ख़रीदे हैं या फिर नेट एसेट वैल्यू से प्रीमियम पे ख़रीदे हैं, उनको हमेशा लॉस ही हुए हैं। जो ज़्यादातर ब्रोकर्स होते हैं वो अपनी शॉर्ट टर्म इनकम मैक्सिमाइज़ करने की कोशिश करते हैं, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्लाइंट पैसे कमाए ना कमाए, उनके लिए बस ज़्यादा ट्रेडिंग होनी चाहिए। तभी जो मार्केट्स होती हैं वो ज़्यादातर बुलिश होती हैं। जो वॉल स्ट्रीट है उसका बुलिश बायस होता है यूजुअली, क्योंकि उसमें उनका सेल्फ इंटरेस्ट भी होता है। और जितनी भी ये ब्रोकरेज फर्म होती हैं ज़्यादातर बाय रिकमेंडेशन ही देते हैं, बाय होल्ड सेल कोई नहीं कहेगा। वो इसलिए क्योंकि अगर किसी बंदे के पास पैसा है तो वो फ्यूचर कैंडिडेट है स्टॉक खरीदने का, और जिनके पास स्टॉक्स होंगी वो बेचेंगे भी। फिर अगर सेल रिकमेंडेशन ही दे दी, बोल दिया कि मार्केट ओवर प्राइस्ड है, तो सारी एक बारी में निकल जाएंगे, तो खरीदेगा भी नहीं कोई। तो ख़रीदने की रिकमेंडेशन इसलिए देते हैं कि जो लोग खरीदेंगे वो फिर वो बेचेंगे भी।
और जो रेगुलेटर्स हैं उनका भी हाथ है मार्केट को बुलिश बायस करने में। वो इसलिए जब मार्केट नीचे जाती है तो रेगुलेटर्स इस बात का ध्यान रखते हैं कि वो तरीके से नीचे जाए और कोई पैनिक ना हो। जबकि मार्केट अगर बेतुके तरीके से ऊपर जाए तब रेगुलेटर्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जैसे कि जो सर्किट ब्रेकर्स होते हैं वो मार्केट के डाउनवर्ड मूवमेंट पे ही होते हैं, अपवर्ड मूवमेंट पे नहीं होते। और यही रीज़न है ओवर वैल्यूएशन को करेक्ट करना ज़्यादा मुश्किल है अंडर वैल्यूएशन को करेक्ट करने से। अंडर वैल्यूएशन आसानी से करेक्ट हो जाती है क्योंकि सारा कुछ ही अपवर्ड बायस्ड है और सारा कुछ ही अपवर्ड बायस्ड है, तो इसीलिए ओवर वैल्यूएशन को करेक्ट करना मुश्किल है। और फिर ऑथर बात करते हैं फाइनेंशियल मार्केट में जो इनोवेशंस होती हैं, जैसे जंक बॉन्ड्स निकाल दिए, ये वाली सिक्योरिटी निकाल दी, नई सिक्योरिटी का इन्वेंट करती है, जैसे क्रेडिट डिफ़ॉल्ट स्वैप निकाल दिए थे। तो ऑथर बोलते हैं ये वॉल स्ट्रीट के लिए अच्छे होते हैं क्योंकि उन्हें अपना कमीशन मिल जाता है, लेकिन जो इन्वेस्टर होते हैं, जो क्लाइंट होते हैं, उनके लिए बेकार होते हैं। यूजुअली बहुत ही कम चांस होते हैं कि ये फाइनेंशियल प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं मार्केट में। और इन्वेस्टर्स को ये रियलाइज़ करना चाहिए कि जो इनोवेशंस होती हैं, नए नए इंस्ट्रूमेंट बनाए जाते हैं, वो शॉर्ट टर्म में तो बढ़िया चलते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो लॉन्ग टर्म में भी बढ़िया ही चलेंगे, क्योंकि वो बनाए इस तरीके से जाते हैं कि शॉर्ट टर्म में तो कम से कम बढ़िया परफॉर्म ही करेंगे। ज़्यादातर ये इंस्ट्रूमेंट्स लॉन्ग टर्म में फेल ही होते हैं, जैसे जंक बॉन्ड्स हुए थे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।